अलो और वेलकम दोस्तों टुफाइमेंट इंजिनियरिंग आज का वीडियो आखिर बड़ा का माल गाओने वाला कि भाई आज बकेट सौट को समझने वाल है कि भाई ये बकेट सौट जो अल्गुरिजम है आखिर इसमें हर एक जो अल्गुरिजम की स्टेप है वो क्या काम क कर रहे इस अल्गुरिजम का पूरा वर्किंग फ्लो क्या है इन सारे सवालों के जवाव आपको इस वीडियो की तरू मिलने वाले हैं जहां पर इस एक्जांपल को सौल करते करते हैं स्टेप वाइस में बताऊंगा कि आखिर यह जो बकेट सौट अल्गुरिजम है ये काम कैसे करता है तो इनिशली आपको जो क्वेश्चन कुछ इस तरीके से दिया होगा अब यहाँ पे आपके डेसिमल नंबर्स है बराबर इन्हें आपको सौट करना है इनिशली भाई ये क्वेश्चन दिया है और बोल रहे हैं कि बकेट सौट यूज़ करो तो बकेट सौट अपर मैंने 029 ऐसे क्यों लिखा हुआ है क्योंकि हमारा जो मेन फोकस रहने वाला है दोस्तो हर एक इस एलिमेंट पे वो रहने वाला है इस डेसिमल पॉइंट के बाद वाले नंबर पे हमारा फोकस रहने वाला है तो आखिर ये डेसिमल पॉइंट के बाद कोई भी नंबर मौझूद हो सकता है आपके इन given data में कोई भी नमबर मौझूद हो सकता है ठीक है तो उसके लिए हर एक के लिए हम लोगों ने एक एक यहां पर bucket तयार किया है क्या तयार किया है हमने आप bucket तयार किया है तो ऐसी total कितनी buckets है ऐसी यहां पर 10 buckets हमने consider की हुई है और फिर अभी इन buckets का importance क्या है इनका significance क्या है कैसे अभी हम लोग को buckets help करेंगी sorting करने में वो अभी समझते तो पहला step तो समझ में आगया भईया कि decimal point के बाद वाला जो number होगा उसके उपर हमारा focus होगा और वो कोई भी हो सकता है तो हमने क्या किया भईया इतने buckets consider कर लिए 10 buckets indicating 0, 1, 2, 3, 4, 5, till 9 बराबर है तो अभी हमारा आगला step क्या होगा आगला step चलो चलते हैं एक-एक element को लेते हैं बराबर तो पहला element है 0.35 0.35 तो हमारा focus का है decimal point के बाद वाले number पे 3 तो यह जो है आपका यह element कहां जाएगा एक तरीके से list आप तयार करोगी you are going to generator list और you are going to prepare constructor list तो क्या होगा है आपे it will be like this इस तरीके से होगा 0.35 I hope you understand कि भाईया इसके decimal point के बाद 3 था इसलिए यह जो bucket 3 है जिसका you can say जो bucket label आपकी 3 है उसे मैंने एक तरीके से यह element लगा दिया है और ऐसी आपको list तैयर करनी है भी अगर इसके बाद भी अगर कोई ऐसा element आता है जिसके decimal point के बाद 3 है तो आप उसको इसके पीछे लगाओगे तो एक तरीके से आप ऐसी list तैयर करते जाओगे बराबर तो अब आते हैं भी यह point 0 है तो यहाँ पर इस bucket को हम लोग use करेंगे बराबर और उसके अंदर हम लोग वो जो element है उसे यहाँ पर एक तरीके से डालेंगे ठीक है हो गया अगला point के बाद 9 आ रहा है तो कहा होगा यहाँ पर होगा बराबर है that is point 99 बात सही है उसके point 3 हाँ अभी point 3 वापस आगया तो हम लोग कहा जाएंगे इसी bucket पर जाएंगे और इसके बात जो है उस element को यहाँ पर रख देंगे point 39 बात सही है उसके अधात है point 05 पर तो अभी point 0 है मतलब decimal के बाद 0 है तो इसको चुनेंगे इस bucket को और इसके अंदर उस particular element को भाई डाल देना है बराबर आगे आते हैं यह point 45 तो यहाँ पर decimal point के बाद 4 आ रहा है तो यहाँ पर लगे जाना है focus आपका और element को डाल देना है that is nothing but the point 45 बराबर आगे देखते है point 2 है decimal point के बाद 2 आ रहा है तो अभी यह कहां जाएगा यहाँ पर जाएगा यहाँ पर कोई भी अभी तक element नहीं था इस bucket में अभी यह पहला element है point 23 उसके अजाते point 40 वापस 4 पर जाना है और इसके पीछे एक element लगा देना है that is point 40 बराबर है correct उसके अजात है point 42 भाई हदी होगे लिस्ट काफी लंबी होगे 40 bucket 4 में जादा elements हो गए यहाँ पर एक तरीके से कह सकते है point 42 हो गए बराबर and point 21 point 21 that is decimal point के बाद 2 है that is it is point 21 बराबर तो भाई अभी यहां तर तो step हो गया यहां तक तो हमने कर दिया इसके बाद क्या करना है तो हमने यहां पर क्या किया है एक एक bucket में respective elements की list हमने आपर तैयर कर दिये अभी इसके बाद step क्या है क्योंकि आगर आप गौर से देखोगे मैं अगर directly इनको ऐसे ही लिखना शुरू करूं मतलब if I say अगर मैं ऐसे लिखना शुरू करूं तो क्या होगा हो लाइक दिस 0.23 0.21 अगर मैं इसी तरीके से लिखता जाऊं एक तरीके से concatenate करूं इसी फॉर्म में तो आगर आप देखोगे तो यहां पर मेरा sorted nature नहीं दिख रहा है मुझे पराबर है ना जैसा भी है अभी यह पूरे को पूरे जो लिस्ट अगर इंको मैं concatenate करता हूं जैसे पहले यह element उसके बाद यह उसके बाद यह उसके बाद यह फाइनल यह अगर मैं ऐसा बकेट शुडबी इंडिविजुली सॉर्टेड बाई यूजिंग सम्सॉर्टिंग अल्गुर्दम फॉर इंसर्शन सॉर्ट इंसर्शन सॉर्ट का वीडियो आपने देखा होगा बराबर तो आपको क्या करना है रिस्पेक्टिव इच बकेट में आपको यह जो लिस्ट है इसके उपर एक सॉर्टिंग अल्गुर्दम लगाना है ताकि आप उसको सॉर्ट कर सको इंसर्शन सॉर्ट लगा सको तो बहतर होगा बराबर तो अभी यहाँ पर मैं सॉर्टिंग लगाता हूं 0.01, 0.05 यहाँ पर कोई जरुवत नहीं यह पहले से सॉर्टेड है तो इस व क्लियर तो हम लोग इच बकेट कंसिडर करते हुए उसके अंदर के एलिमेंट्स को उस लिस्ट में जो प्रेजेंट है उन्हें हम क्या करने वाले सॉर्ट करने वाले जाते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है इस ऑल्रडी न सॉर्टेड नीचर बराबर फिर फोर में जाते हैं आप फोर में बहुत जमील है, क्या है पहले 45 है, 40 and 42 है अभी हमें क्या करना है, सॉर्ट करना है, क्या होगा तो वो कुछ इस तरीके से 45, 40 and .42 बराबर तो अभी हमें क्या करना है, सबसे चोटा यह है, तो this will be coming सबसे पहले, फ्रंट, 40, उसके बाद 42, और सबसे लास्ट में 4 5 इस तरीके से तो अभी आपका वो पहले कुछ इस तरीके से थे elements अब वो ऐसे होगा बराबर that means you have sorted them by using some sorting algorithm mostly हम लोग prefer करते हैं insertion sort बराबर उसके आप भाईए यह 5678 इनमें कुछ ही नहीं according to the elements which are given in buckets में कुछ गया है नहीं कुछ element ही नहीं गया है ठीक है उसके देखते हैं नाइन वाला ओके नाइन वाला जो बकेट उसमें एक ही element है तो एक ही अगर element होता है तो आपने आपने 0.01 फिर आएगा 0.05 फिर आता है भाई 0.21 फिर आता है 0.23 यह जो भाई आ गया है that is nothing but the यह इसका sorted version है by using the bucket sort algorithm कैसे आया कैसे मैंने steps को follow किया steps का reason क्या था उन steps को follow करने के लिए I hope I have made my point clear और यह हर एक step को मैंने explain कर दिया है आप तक पहुचा दिया है कैसे भाई यह resultant output generate हुआ है यह भी आपको समझा दिया अगर यह सारी चीज़े आपको अच्छी लग गए होंगी पसंद आ गए होंगी यह पूरा वीडियो का जो meaning अगर वो समझ आ गया होगा तो दोस्तों सबसे important चीज भाई like कर दीजिए और उससे भी जादा कई गुना जादा important चीज जो है वो यह है कि भाई इस वीडियो को share कीजिए अपने सारे दोस्तों के साथ इसे share कीजिए exam काफी नजदीक आ रही है मदद हर एक तक पहुचाईए अपने दोस्त तक पहुचाईए मेरे वीडियो को share कीजिए thanks a lot दोस्तों for watching this video